Hello friends, flavours by Vini में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं rava fish fry, जिसके लिए मैंने लिया है 300 ग्राम सोल फिश जो कि विदाउट बोन है। फिर मैंने लिया है 2 टेबलस्पून सूजी, 1 कप चावल का आटा, 1 टीस्पून भर के जिंजर गार्लिक पेस्ट। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड नहीं करी है। फिर मैंने लिया है हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून नमक, 1 नींबू का रस और 4 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं rava fish fry. आइए फ्रेंड्स, मैरिनेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, फिर डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक, नींबू का रस। ये सब हमने मैरिनेशन के लिए डाल दिया है। अब हम इसको जेंटली हल्के हल्के हाथ से इस मसाले को इसके अंदर मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा मैरिनेशन तैयार हो चुका है। अब हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद हम इसको शैलो फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने मैरिनेट किया हुआ फिश फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम इसका कोटिंग करेंगे। एक प्लेट ले लिया है हम लोगों ने। अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे राइस फ्लावर। राइस फ्लावर डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे सूजी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद फिश का पीस उठाएंगे और इसको इसमें अच्छे से लगाएंगे। फिश पे कोटिंग हमारी अच्छे से हो गई है। अब हमने एक पैन ले लिया है, इसमें हम लोग ऑयल डालेंगे और इसको अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद हम लोग fish fry करेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें फिश डालेंगे। फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है, ज़्यादा तेज फ्लेम नहीं रखनी है। अब हम चेक करते हैं कि नीचे से फिश फ्राई हुई है अच्छे से या नहीं। नीचे से फिश हमारी अच्छे से फ्राई हो गई थी। हमने सारे पीसेस को पलट दिया है। अब दूसरी तरफ से भी हम इसको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। फिश हमारी दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसको एक किचन टॉवल में निकाल लेंगे।
और आइए अब हम इसकी प्लेटिंग भी करते हैं। फ्रेंड्स, हमारी rava fish fry बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही क्रिस्पी फिश बनी है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैंने इसे हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसे बनाइए, खाइए और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर कीजिए। और मेरे चैनल flavours by vini को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.